नमस्कार, neemuch टूडे में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ तबरेज़ अगवान। कांग्रेस इलेक्शन कमेटी की मीटिंग अभी इस वक्त दिल्ली में जारी है, जहां पर राष्ट्रीय अध्यक्ष जो कांग्रेस के हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, इसके साथ ही राष्ट्रीय नेता राहुल गांधी है, लेकिन इसी बीच सोनिया गांधी भी इस मीटिंग में मौजूद है। इसी बीच जो बड़ी मीडिया के अंदर जो बातें चल रही है वे संभावित नामों को लेकर चल रही है। इस दौरान neemuch टूडे के जो दिल्ली के सूत्र हैं वहां पर चर्चा की गई है तो पता चला है कि किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन अभी तक लीक नहीं हुई है और ना ही किसी तरह की जो सूची है वह वायरल हुई है। इसको लेकर जो मीडिया में खबरें बनी हुई है वह संभावित नामों को लेकर बनी हुई है। Neemuch में भी कई तरह के नाम आ रहे हैं, उमराव सिंह गुर्जर हो, चाहे समंदर पटेल हो, तरुण बाहेती हो या भानु प्रताप सिंह राठौर हो, ऐसे कई नाम अभी मीडिया की सुर्खियों में बने हुए हैं। लेकिन दिल्ली सूत्रों के मुताबिक अभी तक किसी भी तरह की ना ही सूची वायरल हुई है, ना ही किसी तरह की इंफॉर्मेशन वायरल हुई है। इसमें जो बड़ा दखल जो Neemuch को लेकर आ रहा है वे राहुल गांधी सहित जो दिग्विजय सिंह है पूर्व मुख्यमंत्री और पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ, इन दोनों के बीच में ही जो है गरोठ विधानसभा, जावद विधानसभा और Neemuch विधानसभा को लेकर पेच फंसा हुआ है। पूरी तरह से हाईकमान पशोपेश में इन सीटों पर नजर आ रहा है। भारी दबाव और सर्वे के आधार पर टिकट की मांग की जा रही है। जो हाईकमान है वो पूरी तरह से संशय की स्थिति अभी दिल्ली के अंदर बनी हुई है। हो सकता है कि पैंतालीस नामों पर इन दिनों कांग्रेस मोहर लगा दे और Neemuch हो चाहे जावद हो या फिर गरोठ विधानसभा हो, इन पर संशय बरकरार रखकर इस सीटों को होल्ड भी किया जा सकता है। ये एक बड़ी खबर दिल्ली से निकल कर आ रही है। वैसे बताया गया था कि दो बजकर पच्चीस मिनट पर कांग्रेस की जो सूची है सेंट्रल इलेक्शन कमेटी की तरफ से भी नोटिफिकेशन ऐसे जारी होने की बात कही गई थी, लेकिन अभी तक जो है वे लिस्ट जारी नहीं की गई है। संशय पूरी तरह से बरकरार है। लगातार मीटिंग का दौर, मीटिंग का सिलसिला लगातार अभी तक जारी है। बताया जा रहा है कि देर शाम तक ये सूची जारी हो जाएगी, लेकिन ये कहना भी सही नहीं होगा कि उसमें Neemuch और जावद और गरोठ विधानसभा का नाम भी शामिल हो। हो सकता है कि इन सीटों को अब भी होल्ड पर रखा जा सके। देखते रहिए आप Neemuch टूडे।